जिस तरह से हमारे Satnami Samaj के जो बलौदाबाजार घटना में जो अपमान हुआ है, तो उसके उसमें हम लोगों ने samajik nayay yatra निकाली है। पूरा देश में अगर संवैधानिक तौर पे और जहाँ संविधान का हनन होता है तो वहाँ Bhim_Army जो है ना पहले ही खड़ा हो जाता है। उनके पास कोई हिंदू मुस्लिम या सांप्रदायिक बातें नहीं है। देखिए, अभी जो साइंस कॉलेज में हुआ वो हमारे samajik nayay yatra का प्रथम चरण का समापन था, जिसमें हम लोगों ने माननीय chandrashekhar_ravan जी को बुलाया है। सारे सिस्टम डरे हुए हैं, खास करके हमारे समाज भी डरा हुआ है। एक एक गांव में जिस तरह से छत्तीसगढ़ सरकार ने उनके ऊपर बर्बरता दिखाई है।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस से जुड़े बहुत से Satnami Samaj के नेता हैं और पूर्व में मंत्री भी रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी में भी आपके Satnami Samaj के बहुत से लोग जुड़े हुए हैं, मंत्री हैं शासन में। क्या इन लोगों का आपको बलौदाबाजार की घटना को लेकर आप लोग लड़ाई लड़ रहे हैं, सहयोग मिल रहा है, क्या है आप?
हम लोग का मांग भी वही है कि जो साजिश किया है, जिन्होंने वहाँ इस घटना को अंजाम दिया है, उसका ऊंची स्तरीय जांच हो और जो दोषी लोग हैं उन पे कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। लेकिन समाज को जिस तरह से बदनाम किया जा रहा है और समाज के लोगों को जिस तरह से बर्बरता दिखाई है, तो ये तो सरकार की भी विफलता है या फिर किसी बदले की भावना या मतलब समाज को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। और हम तो चाह रहे हैं कि जिस तरह से हमने samajik nayay yatra के माध्यम से जो हमारे पास निकल के आया है, तो बिल्कुल साजिश के तौर पे नज़र आया है। और हमारे 200, लगभग 200 लोग निःशर्त उनकी रिहाई चाहिए, ये हम लोग का आ, मांग है। जिस तरह से संविधान में ये कहा गया दो तीन चीज़ों जो है निजीकरण नहीं होना चाहिए, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार। तो जिस मान के चलिए जैसे फैक्ट्री भी लगा हुआ है छत्तीसगढ़ में चाहे पूरे भारत में, तो उसमें जो प्राइवेट लिमिटेड करके जो छत्तीसगढ़ के साथ साथ पूरा भारत में जो सरकारी व्यवस्थाओं का जो दोहन हो रहा है, सड़क है ट्रक उनकी चलती है, नदी है पानी वहाँ से लेते हैं, बिजली है, तो ये जो सार, सार्वजनिक व्यवस्थाओं का उन लोग दोहन करते हैं और निजीकरण प्राइवेट लिमिटेड बना के जो उनका सिस्टम है कि दैनिक वेतन भोगी बहुत सारे विभागों में काम कर रहे हैं सरकार के पास, तो अभी अगर उसको जिस तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है कि उनको बारह हज़ार में उनके सारे परिवार जुड़े हुए हैं, जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा सारे चीज़ है, उसके बाद उनको अगर प्रताड़ित कर रहे थे तो बिल्कुल गलत है सरकार की। और उसी में जो सरकारी हो चुका है उनको पचास हज़ार साठ हज़ार सैलरी मिल रहा है, तो उनके तुलना में अगर वो बेचारे आपको सेवा भी दे रहे हैं ना, बहुत बड़ी बात है।
और इतनी बड़ी संख्या में यहाँ आप एकत्रित किए लोगों को, और यहाँ के नेताओं को आप लोग जो हैं सतनामी समाज से जुड़े, चाहे बीजेपी से हो चाहे कांग्रेस से हो, क्या उन लोगों को आपने आमंत्रित किया था?
कुछ संगठन ऐसा है जो कांग्रेस से प्रेरित है और कुछ संगठन ऐसा है जो बीजेपी से प्रेरित है, तो उन लोग एकदम अभी मुंह बंद कर दिया है। उन्हीं लोग तो समाज को जो है, समाज का जो व्यवस्था है उसके आईना जो, जो भी सरकार बनती है मुख्यमंत्री के सामने रखता है कि ये मेरा समाज है और ऐसा इनको चाहिए। तो मुझे लगता है कि अभी जिस तरह से उन लोग चुप्पी साधे हैं, ये सोचने वाली बात हो गई है। मतलब उन लोग को क्या मजबूरी है कि ऐसा इतना बड़ा सामाजिक जो कहना चाहिए संकट आई है, उसमें अगर चुप्पी साधे और सरकार को सही ढंग से उसको मार्गदर्शन न दे और जिस तरह से असभ्यता फैली है पूरे छत्तीसगढ़ में, तो मुझे लगता है उन लोगों की गैर जिम्मेदारी वाली बात है।
छत्तीसगढ़ आप मन देखा था news72, news72 आज Manoj Banjare के निवास आई हुई है, जहां उन्होंने जो ये कार्यक्रम किया था satnami_samaj का samajik_nayay_yatra, ये पूरे प्रदेश में निकाले। लगभग 17 दिनों का ये हर जिले में गए और, अ, अपनी मांगों को वहां पर रखकर लोगों के बीच में न्याय की गुहार करते हुए गए। Manoj Banjare जी, मैं सबसे पहले news72 में आपका स्वागत है।
धन्यवाद, जय जोहार।
कैसे आपका अनुभव रहा, इतना बड़ा आप samajik_nayay_yatra समाज के बीच में जाकर आपको निवेदन करना पड़ा, पदयात्रा के माध्यम से करना पड़ा, लोगों को जोड़ना पड़ा, क्या-क्या बातें थी और कैसा आपको, अ, उनका अनुभव रहा, थोड़ा हमारे साथ साझा करें।
जी, अभी हम लोग 17 दिवसीय samajik_nayay_yatra के माध्यम से पूरे लगभग लगभग 18 जिलों में अभी हमने भ्रमण किया है पदयात्रा के तौर पे, और लोगों से समस्याओं का भी हमने सार्वजनिक तौर पे सभी वर्ग का उनका भी हमने उसमें लिए हैं। तो खास करके हमने अभी जो जिस तरह से हमारे satnami_samaj के जो balodabazar घटना में जो आ, कहना चाहिए अपमान हुआ है, तो उसके उसमें हम लोगों ने samajik_nayay_yatra निकाली है। और हम तो चाह रहे हैं कि जिस तरह से हमने samajik_nayay_yatra के माध्यम से जो आ, हमारे पास निकल के आया है, तो बिल्कुल साजिश के तौर पे नज़र आया है। और हमारे 200, लगभग 200 लोग निःशर्त उनकी रिहाई चाहिए, ये हम लोग का आ, मांग है, और बेवजह ही उनको जेल में डाला गया है।
और इस लड़ाई में आप लोगों के बीच में जा रहे हैं तो Bhim_Army का कहीं ना कहीं आपको सहयोग मिल रहा है। Bhim_Army आपके साथ कैसे जुड़ी?
देखिए, हमने chandrashekhar_ravan जी से पहले भी आ, मुलाकात किए थे आ, लोकसभा चुनाव के आसपास। तो वहाँ हमने उनसे देखा कि आज पूरा देश में अगर संवैधानिक तौर पे और जहाँ संविधान का हनन होता है तो वहाँ Bhim_Army जो है ना पहले ही खड़ा हो जाता है। उनके पास कोई हिंदू मुस्लिम या सांप्रदायिक बातें नहीं है। और जनरली हमने देखा है कि जैसे जहाँ भी बात होती है तो वहाँ सांप्रदायिक हो जाता है। तो मैं समझता हूँ इस देश में जिस संविधान है तो सिर्फ संविधान की बातें होनी चाहिए। और Bhim_Army इसमें बिल्कुल संविधान के तौर पे ही बातें होती है। तो हमने उनका सहयोग लिया और उनके माध्यम से छत्तीसगढ़ में जो S C, S T, O B C और माइनॉरिटी के जो छोटे बड़े जो संगठन बनी हुई हैं, उन लोगों ने इसमें सहयोग किया और हिस्सा लिया है।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस से जुड़े बहुत से Satnami Samaj के नेता हैं और पूर्व में मंत्री भी रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी में भी आपके Satnami Samaj के बहुत से लोग जुड़े हुए हैं, मंत्री हैं शासन में। क्या इन लोगों का आपको इस जो बलौदा बाजार की घटना को लेकर आप लोग लड़ाई लड़ रहे हैं, सहयोग मिल रहा है, क्या है आप?
अब आप लोग के माध्यम से तो हम लोग किसी का भी सहयोग या किसी का भी बाइट देखे नहीं है। और मुझे लगता है जिस तरह से हमने छत्तीसगढ़ राज्य अलग होने के बाद जितने भी विधायक बने और मंत्री भी बने हमारे समाज के भी और पूरे जनरल में, तो उन लोगों ने एक इस संवैधानिक जो व्यवस्था है असेंबली और विधायिका और विधायक बनना, इसको लोग ऐसो आराम की मतलब व्यवस्था बना ली है। जिस तरह से छत्तीसगढ़ राज्य को आज जोगी जी ने, अजीत जोगी जी ने जो सपना देखा था कि मैं स्विट्जरलैंड मतलब विश्व की सबसे सुंदर धरती बनाऊंगा करके, लेकिन आज तक हमने देखा है कि कोई भी विधायक ये अपने आप को बता ही नहीं पाया कि मैं छत्तीसगढ़ में किसी क्षेत्र के एक विधायक हूँ। तो उनकी कुछ भी उपलब्धि हमको अभी दिखा नहीं है और आप लोग के मीडिया के माध्यम से भी नहीं दिखा है। तो मुझे लगता है इन लोग किसी भी तरह से जो काम करने का या विकास करने की बात है, इनमें आपस में सामंजस्य नहीं है।
यहाँ आप जो राजधानी में कल हमको देखने मिला है इकतीस तारीख को साइंस कॉलेज मैदान में, जिसमें रावण दिल्ली से Bhim_Army के नेता को बुलाया गया और जो गैदरिंग हुई थी काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों, लोग और समाचार पत्रों के माध्यम से जानने मिल रहा है, लोगों के मुख से जानने मिल रहा है कार्यक्रम काफ़ी सफल रहा, बड़ी गैदरिंग हुई थी, क्या कहेंगे आप?
देखिए इसमें क्या है, आ, सारे सिस्टम डरे हुए हैं, खास करके हमारे समाज भी डरा हुआ है। एक एक गांव में जिस तरह से आ, छत्तीसगढ़ सरकार ने उनके ऊपर बर्बरता दिखाई तो हमारे लोग भी डरे हुए हैं। बेवजह जो निर्दोष लोग हैं उनको भी उठा के और आ, कहना चाहिए अमानवीयता तरीके से उनके ऊपर जो टॉर्चर किया है, उसके साथ साथ सरकार के भी सिस्टम जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो भी एकदम भयभीत है कि किसी तरह से मतलब और दोबारा ये घटनाएं ना हो। क्योंकि ये जो घटना हुई है वो दुर्भाग्यवश है किसी की, आ, खास करके मैं समझता हूँ कि हमारे जो सतनामी समाज के जो निर्देश जो लोग हैं, कोई डॉक्टर है, कोई वकील है और कुछ नाबालिग बच्चे भी हैं जो छत्तीसगढ़ राज्य के अलग होने के बाद पैदा होकर बेरोजगार घूम रहे हैं। उसमें हमारे समाज के साथ साथ जो और अन्य समाज के जो बेरोजगार लड़के हैं उन लोग भी उसमें आ, आ, कहना चाहिए शामिल बताया है सरकार ने। तो जिस तरह से अभी ये बलौदाबाजार घटना हुई, शांतिपूर्वक ही था हमारे समाज का, तो अब उसका साजिश के तहत जो घटना का अंजाम दिया है, हम लोग का मांग भी वही है कि जो आ, साजिश किया है, जिन्होंने वहाँ इस घटना को अंजाम दिया है, उसका ऊंची स्तरीय जांच हो और जो दोषी लोग हैं उन पे कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। लेकिन समाज को जिस तरह से बदनाम किया जा रहा है और समाज के लोगों को जिस तरह से बर्बरता दिखाई है, तो ये तो सरकार की भी विफलता है या फिर किसी बदले की भावना या मतलब समाज को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है।
ये आगे आप लोग किस प्रकार की रणनीति बना रहे हैं कार्यक्रम के लिए? ये तो साइंस कॉलेज का एक सभा हो गया, और भी कहा जा रहा है कि आगे कार्यक्रम हुआ, क्या क्या रूपरेखा है आप लोग कब तक आप अपनी लड़ाई लड़ेंगे?
देखिए, अभी जो साइंस कॉलेज में हुआ वो हमारे samajik_nayay_yatra का प्रथम चरण का समापन था, जिसमें हम लोगों ने माननीय चंद्रशेखर आज़ाद जी को बुलाया है और हम लोग चार चरण में आ, आ, पूरा samajik_nayay_yatra चलाने का, घर घर जाने का हमारा प्लान है, जिसमें बहुत सारा जो छत्तीसगढ़ के जो मुद्दाएं हैं, खास करके युवाओं का जो मुद्दा है वो हमको अभी पहले चरण में ही मिला है। जैसे बीएड डीएड किया है बच्चे लोग, वो सारे बेरोजगार हैं और दसवीं बारहवीं पास जो गरीब बच्चे हैं उनको चार हज़ार में उनको कहना चाहिए शिक्षा बना के जो निजीकरण स्कूल के माध्यम से व्यवस्था कर दिया है। लेकिन लाखों बीएड डीएड जो उच्च शिक्षा मिलता है हमारे छत्तीसगढ़ में, एक कहना चाहिए कि एक व्यवस्थित शिक्षा जो देना है बीएड डीएड के बच्चे, वो आज वंचित है और उनकी उम्र बचता क्या है, दो तीन साल अगर उसको नौकरी नहीं मिली तो वो जब बॉर्डर क्रॉस कर जाता है। ये ये भी हमको इस samajik_nayay_yatra में मिला है। उसी तरीक़ा से नर्सिंग में भी मिला है, दसवीं बारहवीं वाले जो बच्चे लोग को नर्सिंग करके तीन चार हज़ार रुपये में जो प्राइवेट नर्सिंग होम है उसमें सेवाएं ले रहे हैं।
जबकि ढाई लाख चार तीन लाख रुपया खर्च करके बीएससी नर्सिंग का जो कोर्स किया है वो आज भी बैकफुट में है। उनको आ, कहना चाहिए शिफ्टिंग मिल ही नहीं रहा है, उनको नौकरी मिल ही नहीं रहा है। और जिस तरह से सरकार बोलती है कि हमने आयुष्मान कार्ड दिए हैं, या नरेंद्र मोदी जी भी बोले कि हम लोग पाँच लाख रुपया आपको सघन चिकित्सा के लिए है, तो वो जो पैसा जब लग रहा है सार्वजनिक हित में, अगर मान लो लग रहा होगा तब की बात है, तो उसका सिस्टम से हो और जो वास्तविक जो बेरोजगार जो बच्चे हैं, जो डिग्री लेके बैठे हैं, उनका वहाँ मिले, ये भी हमको न्याय यात्रा में मिला है।
ये अभी सरकार कह रही है, समाचार पत्र में भी आया था, चौवन हजार शिक्षकों की भर्ती की जानी है, इस पर आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल करे भर्ती, बोलने और करने में अंतर है, बिल्कुल करे। जबकि यहाँ तो हम लोग समझ रहे हैं, जिस तरह से देखे हैं शिक्षा के स्तर जो है ना सरकारी तौर पे ना बहुत बिगड़ा हुआ है। सरकार को ये चाहिए कि जिस तरह से संविधान में ये कहा गया दो तीन चीज़ों जो है निजीकरण नहीं होना चाहिए, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार। तो जिस मान के चलिए जैसे फैक्ट्री भी लगा हुआ है छत्तीसगढ़ में चाहे पूरे भारत में, तो उसमें जो प्राइवेट लिमिटेड करके जो छत्तीसगढ़ के साथ साथ पूरा भारत में जो सरकारी व्यवस्थाओं का जो दोहन हो रहा है, सड़क है ट्रक उनकी चलती है, नदी है पानी वहाँ से लेते हैं, बिजली है, तो ये जो सार, सार्वजनिक व्यवस्थाओं का उन लोग दोहन करते हैं और निजीकरण प्राइवेट लिमिटेड बना के जो उनका सिस्टम है, मान के चलिए जैसे एक फैक्ट्री सरकार से 500 करोड़ रुपया लोन लेके फैक्ट्री चला रहा है और नदी का पानी ले रहा है सार्वजनिक है, बिजली ले रहा है सार्वजनिक है, और रोड भी उसमें उन लोग उपयोग कर रहे हैं, उनकी ट्रकें चल रही है वो भी सार्वजनिक है। उसके बाद वहाँ आप जाकर रेशो देखिए, आप लोग को जाना चाहिए कि जो सिस्टम है उनका पचास वर्कर लगाना है तो वहाँ पच्चीस वर्कर चल रहा है। तो इस तरह से बेरोजगारी बढ़ी है यहाँ। और पैसा तो पूरा सार्वजनिक है, सरकार की पैसा है जो लोन लेके रखा है। तो ये जो रोजगार है ये सरकार से वो सिस्टम होना चाहिए कि कोई भी फैक्ट्री में अगर कोई एम्प्लॉयमेंट होता है तो सरकारी तौर पे होना चाहिए और सरकार के जो गाइडलाइन है वहाँ उनको सैलरी मिलना चाहिए। और यहाँ क्या हो रहा है कि छत्तीसगढ़ में चावल भी हमारे जो दे रहा है एक रुपया किलो में चावल छत्तीसगढ़िया लोगों के लिए मिलना चाहिए, वो पूरा फैक्ट्री के लेबर लोगों को मिल रहा है। तो आप बताइए फैक्ट्री के जो मालिक है उनको कितना फायदा दिला रहा है सरकार, कैसे कि एक रुपया में उनको चावल दे रहा है और जहाँ कलेक्टर दर से सात सौ रुपया उनको होना चाहिए, अभी तो पता नहीं ढाई सौ रुपया कुछ है, तो सात सौ रुपया उनको मिलना चाहिए। तो अब बाहर के मजदूर आया है यहाँ, खाना उनको फ्री में मिला है और लेबर क्वार्टर में अमानवीय जिंदगी <coughs> उन लोग जी रहे हैं, तो उनको जो रोजगार सरकार के तौर पे, सरकारी तौर पे उनको ना एम्प्लॉयमेंट देना चाहिए, जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं, तो बेरोजगारी जो है इस तरह से यहाँ कम होगी। अभी तो आ, पूरे बच्चे पढ़ लिख के बेरोजगार हैं और ये जब बॉर्डर क्रॉस करती हैं, गांव में कुछ भी काम नहीं है, खेती भी अब औपचारिकता रह गई है।
आपके समाज में एक पिछले दिनों एक पूर्व मंत्री ने गुरु प्रथा बंद होनी चाहिए ऐसा बयान आया था, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, गुरु प्रथा जो किसी का बाध्य नहीं है या किसी के ऊपर थोपा नहीं गया है। गुरु तो गुरु है, वो सर्वमान्य है, सर्वपूज्य है। विश्व में आपको मैं बता रहा हूँ, मैंने पूरा किताबें पढ़ी है, पूरे ब्रह्मांड में अगर किसी गुरु का जीवित अगर वंशज है तो वो Satnami Samaj के गुरु का वंशज आज जीवित है, जो एकदम सादगी और ईमानदारी से वो जो है काम कर रहा है। ठीक है, वो भी मानव जिंदगी है। तो अब हमारे समाज के कुछ लोग, जैसे हो सकता है अभी शिव डहरिया जी की आप बात कर रहे होंगे कि गुरु प्रथा के बारे में जो बोला है, वो उनका निजी राय हो सकता है या निजी स्वार्थ हो सकता है, क्योंकि उनकी राजनीतिक प्रतिद्वंदिता ये उनको व्यक्त कर रहा होगा। लेकिन समाज की सादगी है कि गुरु जो प्रथा है और गुरु की जो पूजनी है वो समाज में हमेशा रहेगा। और मैं मानता हूँ कि हम भी बहुत जो गर्व करते हैं कि हमारे समाज में, जिस समाज में <coughs> हम जी रहे हैं, उसमें आज भी हमारे जीवित वंश के रूप में हमारे सामने प्रकट के गुरुजी प्रकट है, ऐसा मानना है।
अपन यहाँ छत्तीसगढ़ में रहते हैं, छत्तीसगढ़ के इतने बड़े आयोजन आप Bhim_आर्मी के नेता यहाँ मुख्य अतिथि के रूप में रहे हैं, Satnami Samaj का सम्मेलन के रूप में एक न्याय यात्रा के बाद हुआ और इतनी बड़ी संख्या में यहाँ आप एकत्रित किए लोगों को, और यहाँ के नेताओं को आप लोग जो हैं Satnami Samaj से जुड़े, चाहे बीजेपी से हो चाहे कांग्रेस से हो, क्या उन लोगों को आपने आमंत्रित किया था?
हमने बिल्कुल किया था, सोशल मीडिया के माध्यम से किए थे। और जितने भी बड़े-बड़े जो सामाजिक संगठन हैं उन लोग को हमने ये देखा है कि कुछ संगठन ऐसा है जो कांग्रेस से प्रेरित है और कुछ संगठन ऐसा है जो बीजेपी से प्रेरित है, तो उन लोग एकदम अभी मुंह बंद कर दिया है। उन्हीं लोग तो समाज को जो है, समाज का जो व्यवस्था है उसके आईना जो जो भी सरकार बनती है मुख्यमंत्री के सामने रखता है कि ये मेरा समाज है और ऐसा इनको चाहिए। तो मुझे लगता है कि अभी जिस तरह से उन लोग चुप्पी साधे हैं, ये आ, सोचने वाली बात हो गई है। मतलब उन लोग को क्या मजबूरी है कि ऐसा इतना बड़ा सामाजिक जो आ, कहना चाहिए संकट आई है, उसमें अगर चुप्पी साधे और सरकार को सही ढंग से उसको मार्गदर्शन न दे, और जिस तरह से असभ्यता फैली है पूरे छत्तीसगढ़ में, तो मुझे लगता है उन लोगों की गैर जिम्मेदारी वाली बात।
दैनिक वेतन भोगी वन विभाग के कर्मचारी हैं और काफ़ी लंबे समय से, लगभग 20 दिनों से तूता धरना स्थल नया raipur में अपनी विभिन्न मांगों को लेकर बैठे हैं। उन पर आप क्या कहेंगे, कर्मचारी जो दैनिक वेतन भोगी बैठे हुए हैं?
देखिए, तो आ, सरकार की विफलता है और सरकार ये बताए जब एक एक हज़ार रुपया आप आ, जो महतारी वंदन बांट रहे हो, ये आप बांट रहे हो अच्छी बात है। आपको क्या ज़रूरत पड़ गई कि एक हज़ार रुपया बांटना पड़ रहा है? आप बांटना है तो एक लाख रुपया बांटिए। बेचारे जो आ, अपना जीवन उसमें जैसे तैसे करके भी आप दैनिक वेतन भोगी के माध्यम से आपको सेवा दे रहा है, नियम से तो उनको सरकारी सिस्टम में जब आ, आप उनको सेवा ले रहे हो तो उनको सरकारी व्यवस्था से पूरा सैलरी मिलना चाहिए। उसके बाद कोई आदमी बारह साल वहाँ सेवा दे दिया है, कोई पंद्रह साल, अगर आप उसको इस तरह से करेंगे, उसको नियमित नहीं करेंगे या उनको हटा देंगे वहाँ से, तो आगे चल के वो करेगा भी क्या? क्योंकि उनका भी जो शारीरिक क्षमता है वो दूसरे काम के लिए वो फिट होगा ही नहीं, तो वो कैसे करेगा? तो ये तो देखिए, सरकार जिस तरह से अभी घोषणा पत्र में भी अपना दिया था कि दैनिक वेतन भोगी बहुत सारे विभागों में काम कर रहे हैं सरकार के पास, तो अभी अगर उसको जिस तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है कि उनको बारह हज़ार में उनके सारे परिवार जुड़े हुए हैं, जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा सारे चीज़ है, उसके बाद उनको अगर प्रताड़ित कर रहे थे तो बिल्कुल गलत है सरकार की। और उसी में जो सरकारी हो चुका है उनको पचास हज़ार साठ हज़ार सैलरी मिल रहा है, तो उनकी तुलना में अगर वो बेचारे आपको सेवा भी दे रहे हैं ना, बहुत बड़ी बात है। तो उनको और छटनी करना या उनको प्रताड़ित करना, ये तो सरकार की बिल्कुल गलत नीति है। अ, मैं चाहता हूँ कि जो पिछले सरकार शायद चार हज़ार उन लोगों का मान बढ़ाया था, तो इनको भी बढ़ाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपने घोषणा पत्र में भी इसका जिक्र किया है। तो मैं मानता हूँ कि उनका मानवीय कहना चाहिए अवहेलना हो रही है। इस व्यवस्था में सफाई कर्मचारी हैं और वन विभाग में भी है और बहुत सारे विभागों में लाखों कर्मचारी जो है इसमें सेवा दे रही है सरकार को। तो सरकार का ये दायित्व तो बनता है कि उनको एक मानवीय व्यवस्था में और जो उनका जो जितना काम उनका उतना पैसा उनको मिलना चाहिए। जब किसी को आप पचास हज़ार दे रहे हो उसको और बढ़ाते जा रहे हो, दस हज़ार वाले को आप टार्चर करते जा रहे हो, तो ये नीति अच्छी नहीं है।